मैं एक सभा में गया, सभा के अंदर मुझे बलाया, सामाजिक विसे के उपर वो सभा होनी थी तो वहाँ एक सज्जन भाशन देने के लिए महाँ आये, जब वो भाशन देने लगे, थोड़े समय के अंदर ही उनकी गले की नसें पढने लगी एसी हॉल था, मगर वो पसीने पसीने हुए जा रहे, बड़ा जोड जोड सा चीख रहे, उनके मुझे ज़ाग आने को त्यार माइक उनने इतना कसकर पकड़ रखता कि अगर पांच आदमी माइक को छुड़ाएं तो माइक छोड़ नहीं सकते वो समय वो खूब ले थे और इतने उस्ताज और इतने कलाकार कि मंच पे बैठे हुए जो लोग थे तीन बात अपनी कहें और दो बात उनकी तारीफ में कहें और उनका नाम ले लेके बोले थे और उनको वाव भाई उनकी कर रहे थे और बोलते जा रहे थे समय उन्होंने कुछ ज़्यादा ले ले रहे थे और पूरे जोस में थे फिरो मेना उनका पूरा था पसीना और मुह से जाग बरावर आ रहे थे और हाथ की नसे और गले की नसे तनी हुए थे भाशन देते देते वो भाशन के बीच में एक बात बोले जाती कभी नहीं जाती जाती कभी नहीं जाती बड़े जोड से बड़े कॉंफिडेंस से बोले जैसे सारे लोगों को वो बहुत जबलिस मैसिस कॉंफिडेंस में दे रहे हैं तो मेरा माँ था थोड़ा सा ठंका उनोंने पठ्चीं हमके पास आई मगर फिर वोई उनोंने अपनी कलाकारी और वो अपने समय से ज़्यादा समय उन्होंने लिया जब वो भाशन देके आगे और आने के बाद में कारिकरंग खतम हुआ तो मैंने उनसे पूछा कि आपने ये कहा कि जाती कभी नहीं जाती ये आपने किसाधार पे कह दिया और यकीन मानिये कि उनका जवाब सुनके मैंने अपना माथाब पीट लिया उनका जवाब था राज साब जब से हमने हो समाला है हमने जाती देखिये और हमने तो कभी जाती देखी नहीं इसलिए हमने कहा तो मैंने पूछा कि आपको जाती का फिनोमिना, जाती की टेक्निक, जाती का मेकनिस्म, जाती का सिस्टम, जाती का तंत्र, पता है आपको, कि जाती कैसे काम करती है, कैसे बनती है, हवा में कैसे काम करती है, कहीं लिखित में नहीं है, जमीन पर कहीं नहीं है, सब प्रेक्टिस करते हैं, मगर इसका कोई स आसकते हैं कि यह जाती जो होती है वो जाती भी है क्या आपने बावा साब का एनिलीशन काष्ट पड़ा क्या आपने देखा कि बावा साब की जो जाती थी बावा साब उसको यहीं छोड़ गए क्या आप जानते हैं कि अगर कोई आदमी बुद्धिष्ट बनता है या मुस्ल आते हुए चले गए और सारी कायनात के जितने भी प्रसंद थे वो मेरे दिमाग में डाल गए क्योंकि मैंने उनसे प्रसंद भी किया था कि आपने यहां इतना टाइम लिया इतनी बातें की वो बातें पॉजिटिव रही निगटिव रही आपको कुछ इसका अंदाजा है उसने 50,000 का दिया है मैं उनको 40,000 का दे रहा था आप मुझे मुझे मुख्य अतिती बना देते मगर उन्हों मेरे 40,000 पर नहीं माने तो मैंने मुख्य अतिती से ज्यादा टाइम ले लिया यह और भी अच्छा रहा यानि वो 10,000 में 50,000 वाला भाशन दे गए यह समस्या जो माइक के मरीज हैं उनके लिए बड़ी अजीव सी है क्योंकि माइक का जो मरीज होता है आप कितना ही उसको कह लीजिए वो तो मरीज है माइक का उसे पता नहीं वो तो माइक मिल जा चपड़ जाता है उससे तो माइकों की मरीजों की दास्तान पहचानने के लिए बड़ी सम कमी हमारे जैसी लोगों की है जो खड़े हो के मन से पूछते नहीं कि भई आप बोल क्या रहें आप सुन क्या रहें और आप क्या क्या रहें वहाँ जितने लोग थे उनको ठोक के बोलके चले गए कि जाती कभी नहीं जाती और बावा साव ने इतना बड़ा सिस्टम एने लि कितने कमाल की बात है कि जिस महापुरुस की किताब को पढ़के मानेवर काशी राम साहब जैसे करांती कारी ने करांती कर दी एक छोटी सी किताब को उन जनाब ने वो किताब देखी भी नहीं और वहाँ वो लेक्शर देगे और पूरा पूरा लेक्शर देगे और उससे भ एक महापुरुस जो 6 क्रोड़ लोगों को एक साथ उठा के चला गया जब 30 क्रोड़ की पूरी भारत की जन्सक्या थी उसमें 20% लोग ऐसे थे जिनको पता नहीं था और वो अकेला आदमी उस अकेली किताब के दंपे और उस अकेले डिटिटिटर के दंपे अकेले फिनोमेला के दंपे उस सब को धारसाई कर गया उसकी बात में कहीं आता पता है लिए धन्यवाद